सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहले आपको बता दूं, डिस्क्लेमर, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है। तो प्रॉपर खुद का एनालिसिस करने के बाद, रिसर्च करने के बाद ही कुछ करना, उसके बाद हमारे बातों पे कुछ मत करना, प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद ही आप ट्रेड करो, इन्वेस्ट करो, जो आपकी मर्जी। बाकी अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना। यहाँ पे लगातार जो इंपॉर्टेंट वीडियोस आते रहते हैं, stock opportunities and stock updates, इसके साथ सेकंड चैनल इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, स्टॉक कौन सा कैसा परफॉर्म कर रहा है, किसमें दिक्कत हो रही है, ओवरऑल मार्केट क्या कर रहा है, फॉरेन में क्या हो रहा है, वर्ल्ड में ग्लोबल ग्लोबली क्या चीज़ें चल रही है, कौन से वीडियोज़ आ रहे हैं, सब आपको यहाँ पे मिलता रहता है, आप ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम के साथ ट्विटर ट्विटर पे भी आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। इन सब का लिंक आपको यहाँ पे चैनल के अबाउट में मिल जाएगा या फिर आप डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, बात करने वाले हैं आइनॉक्स इंडिया के बारे में। आइनॉक्स इंडिया के बारे में हमने पहले बात करा था, उसके बाद कुछ खास बात हमने किया नहीं, और फिर हम आज बात करने वाले हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा आइनॉक्स इंडिया के बारे में हमने कब बात करा था। अराउंड इलेवन डेज अगो मैंने आइनॉक्स इंडिया के बारे में बात करा था, यहाँ पे आप देख सकते हो। <clears throat> सॉरी, एंड उसके बाद आ, हमने कुछ खास बात आइनॉक्स इंडिया पे नहीं किया, ठीक है, और आज हम फिर बात करने वाले, ठीक है, ओके। सो मैं वापस आता हूँ। अराउंड इलेवन डेज अगो स्टॉक कुछ इस जगह पे था, ठीक है। अगर आप काउंट करोगे यहाँ से, आप देखो आ, ये हो गया आज से लगभग ग्यारह दिन पहले, ठीक है। जस्ट अ सेकंड, ये वाला नहीं, इससे हमें करना होता है, ठीक है। जस्ट ग्यारह दिन पहले आप देख सकते हो, ये आठ, ये बारह, ठीक है, दिस इज़ बारह दिन पहले, ठीक है। तो हमने लगभग इस जगह पे वीडियो बनाया था ब्रेकआउट के जस्ट पहले। आप वीडियो को जा करके देखना, आपको समझ में आ जाएगा। ब्रेकआउट के जस्ट पहले हमने वीडियो बनाया था ब्रेकआउट के टाइम पे, और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, स्टॉक ने कंसोलिडेट किया, ब्रेकआउट को रिटेस्ट किया, ठीक है, जो मैंने आपको बोला था ये लेवल, ठीक है, इसको रिटेस्ट किया एंड आज फिर से जो है यहाँ पे एक अच्छा कैंडल बना है। हमारा जो टारगेट वन था, which is around this target one, ये अचीव हो चुका था, ठीक है। लेकिन मैंने बोला था कि आप चाहो तो इसको भी रख सकते हो या इसको भी टारगेट वन रख सकते हो। मैंने ओवरऑल आपको ये बोला था कि ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर जाने पे हमें नया मोमेंटम देखने मिलेगा और यहाँ से यहाँ तक हमें नया मोमेंटम देखने मिलेगा। अब ये हो सकता है कि यहाँ से यहाँ तक आने के बाद स्टॉक फंस जाए और उसके बाद यहाँ से बाहर निकले, फिर एक अच्छा मोमेंटम दे। तो अब देखो वही वैसा ही कुछ होता हुआ दिख रहा है, यहाँ पे स्टॉक में अच्छा मोमेंटम था आज with a very good volume. अब यहाँ पे जो है हमें इस लेवल का वेट है, यहाँ पे एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है इस जगह पे, ठीक है। This is around one three two two, one three two one, ठीक है, वन थ्री टू वन के आसपास का ये लेवल है एंड यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर इस लेवल को ये ब्रेक करता है तो फर्दर हम अप मूव समझ सकते हैं और फर्दर अप मूव के लिए हम देख सकते हैं। <clears throat> सॉरी, एंड अगर मैं बात करूँ स्टॉप लॉस की, तो स्टॉप लॉस जो है हमारा इस जगह पे था। अब हम इस स्टॉप लॉस को ट्रेल करने वाले हैं, ठीक है। हमने कुछ इस जगह पे एंट्री की थी और स्टॉप लॉस हमारा इस जगह पे था। अब हम स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे कहाँ तक। अब देखो स्टॉप लॉस को मैं ऊपर तो नहीं ले जा सकता, इसके जैसे आप देखोगे इसके ऊपर तो मैं नहीं ले जा सकता। अब हम स्टॉप लॉस को अपने कॉस्ट के ऊपर रखेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा कॉस्ट जो है उसके काफ़ी ऊपर जा चुका है। यहाँ से भी अगर हमें लॉस में एग्जिट करना होता है तो ये गलती होगी, तो हम कॉस्ट के ऊपर रखेंगे। मैं कुछ इस जगह पे स्टॉप लॉस रखूंगा, कॉस्ट के ज़्यादा ऊपर भी नहीं रखूंगा, लेकिन ज़्यादा कॉस्ट के पास भी नहीं, थोड़ा सा ऊपर रखूंगा। अब देखो यहाँ पे क्या चीज़ है, अ, मैंने इसको यहाँ पे रखा है, मैं चाहता था इसे यहाँ पे रख सकता था, ठीक है, बट मैंने इसे यहाँ पे क्यों रखा है, तो इसका रीज़न क्या है मैं आपको सिंपल बताता हूँ। जस्ट अ सेकेंड, ओके मैं इसे जूम कर लेता हूँ पहले। अब देखो this is a very important level, this is a very important support. First resistance था, फिर सपोर्ट बना, फिर रेजिस्टेंस बना, अब फिर से ये सपोर्ट बन चुका है। अगर यहाँ पे इसके नीचे हमें क्लोजिंग मिल जाता है एंड कंफर्मेशन मिल जाता है तो हम एग्जिट कर देंगे, ठीक है, एज सिंपल एज दैट। अब हमारा स्टॉप लॉस बिल्कुल नहीं है, अगर ये पूरा ट्रेड घूम भी जाता है तो हम यहाँ पे लॉस में बिल्कुल एग्जिट नहीं करने वाले हैं, या तो कॉस्ट टू कॉस्ट बाहर होंगे या तो थोड़ा बहुत थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर के बाहर होंगे, लेकिन हम लॉस में एग्जिट नहीं करने वाले हैं। तो कैसे मैंने, क्या मैंने बोला, जस्ट मान लो ये नीचे आ जाता है एंड इसके नीचे ये क्लोज हो जाता है रेड कैंडल, एंड एक और रेड कैंडल बन जाता है और इसी के नीचे क्लोज हो जाता है, तो यहाँ पे मैं एग्जिट कर दूंगा अपने सारे ट्रेड, जो भी पोजिशनल स्विंग सब कुछ। क्यों? क्योंकि ये जो सेटअप था हमारा, जो सपोर्ट था वो ब्रेक हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे उसके बाद टारगेट यहाँ पे मैं अपना fifty percent, fifty to sixty percent book करूँगा, और मैं बता दूंगा मैं क्या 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 कर रहा हूँ, कैसे बुक कर रहा हूँ, सब कुछ। फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट यहाँ पे मैं बुक करूँगा और उसके बाद मैं छोड़ दूंगा बाकी को यहाँ पे ब्रेकआउट के बाद ऊपर जाने के लिए। एंड अगर ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट अच्छा हुआ, with very good volume breakout हुआ, तो मैं चाहूँ तो और भी क्वांटिटी फ्रेश एंट्री में ऐड कर सकता हूँ। तो ये सब चीज़ें मैं आपको आगे बता दूंगा। फॉर द मोमेंट यहाँ पे हमारा टारगेट वन के पास आ चुका है, तो टारगेट वन हो सकता है कल अचीव हो जाए, अब देखते हैं जब भी अचीव होगा। और टारगेट वन अचीव होने के बाद का मैंने प्लान आपको बता दिया है, अपडेट कर दिया है, ठीक है। अब एंड करते हैं वीडियो को। बाकी वॉच लिस्ट में आप इसे ज़रूर से ऐड करके रख सकते हो क्योंकि फ्रेश अपॉर्चुनिटी बहुत जल्द आने वाला है इस लेवल के बाद, ठीक है। अब एंड करते हैं वीडियो को। किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप नहीं है। आपसे मिलेंगे किसी और वीडियो में। बाय बाय, जय Hind and thanks for watching.